जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है राकेश। बाय द वे, आज की वीडियो थोड़ी सी प्रोडक्ट से अलग होगी, मतलब रोज़ स्मार्टफोन वगैरह के बारे में बात करते हैं और ये थोड़ा सा अलग क्या है कि मेरे पास Western Digital का नाम आपने सुना होगा, मतलब ये storage डिवाइस है। इन्होंने मतलब मुझसे कहा भाई भेजना चाहते हैं और मैंने सोचा यस क्यों ना देखें क्या है, स्पेशली ये वाला जिसके बारे में शायद थोड़े कम लोग जानते होंगे, तो मैंने सोचा ये भी आपको पता लग जाएगा। तो इसके बारे में तो बात करूंगा ही करूंगा और इससे आपको ना आइडिया लग जाएगा कि कौन सा प्रोडक्ट किसके लिए है और एक्चुअल में क्या कैसे होता है। और मेरे पास काफ़ी सारे storage डिवाइसेज हैं आज की डेट में जो मेरे मतलब खुद के अपने हैं। जैसे कि वीडियो शूट हो रही है, उसमें एक मेमोरी कार्ड चाहिए ना, एसडी कार्ड, वहाँ पर SanDisk का ही है, मैंने काफ़ी पहले बाई किया था। यहाँ पे वन ट्वेंटी एट जीबी वाला भी है मेरे पास, बट मिल नहीं रही, कहाँ गया ये वीडियो में मेंशन करना भूल गया था मैं। ये डब्ल्यू डी ना एक लोगो है, इस ब्रांड का नाम है Western Digital और Western Digital के अंडर ही आता है, उन्हीं का एक तरीके से कंपनी कह सकते हो, क्योंकि इन्हीं की वेबसाइट पर मेंशन रहते हैं SanDisk के प्रोडक्ट। और ये वीडियो एक हफ्ते पहले शूट हो गई थी, बट मुझे शिफ्ट करना था, यहाँ पे लखनऊ में शिफ्ट किया, आपको तो पता ही बताया था, तो सारा कुछ वीडियो भी एडिट हुई, मैंने सोचा अब दिया जाए आपको। तो आप आगे देखो, मैं अगली वीडियो पे काम शुरू करता हूँ। वैसे मेरे पास कई सारी storage डिवाइसेज है, मतलब ऑल टाइम की है, ये HardDisk वगैरह है। लेकिन अगर SanDisk की बात करें, ये SanDisk की SSD है वन टी बी Extreme Pro, और इसका मतलब मैं फोटो वगैरह शेयर करूंगा। बॉक्स पता नहीं कहाँ पड़ा होगा इसका, अंदर ऐसे एल्युमिनियम बिल्ड वगैरह है और बाहर एक सॉफ्ट फिनिश है काफ़ी ज़्यादा। और एक चीज़ यहाँ पे मेंशन था, ये ना वाटर रेजिस्टेंट और डस्ट रेजिस्टेंट है, यानी कि ड्यूरेबिलिटी के रीज़न की वजह से मैंने इसको सिलेक्ट किया था। और मेरे पास ये दो छोटे छोटे नन्हे मुन्ने आप देख रहे होंगे, ये मेटल बिल्ड बेस्ड है। ये ना type A to type C वाला है मेरे पास, जैसे एंड्रॉयड फ़ोन वगैरह में काम आता है और डायरेक्ट लैपटॉप में भी कनेक्ट हो जाता है। और एक ये जब से iphone लिया, क्योंकि iphone वाले ही जानते हैं दर्द भाई, ये तो नहीं कनेक्ट हो सकता ना टाइप सी वाला। ये वन ट्वेंटी एट जी बी का लाइटनिंग पोर्ट के साथ टाइप सी है। और iphone में रन करने के लिए वैसे यहाँ पर एक आई एक्सपेंड क्या एप्लीकेशन आती है, सारे डेटा यहाँ से कॉपी पेस्ट हो जाता है। यहाँ पर कॉपी फाइल, व्यू फाइल, जो भी आपको करना है सारा कुछ आता है। ये वैसे पता है क्यों आपको दिख रहा होगा अलार्म एंड्रॉयड, क्योंकि मैंने इसको एंड्रॉयड में कनेक्ट करते हैं तो वो फाइल्स बन जाती है ना। ये वाली जरूरत पता है क्यों पड़ी, iphone में आई क्लाउड storage के नाम पे पाँच जी बी के आसपास मिलता है, जो कि मतलब कब आएगा iphone, कब फुल हो जाएगा पता ही नहीं लगता। या तो मतलब आप ऑनलाइन वाला काम करो, क्योंकि आपको पता होना चाहिए iphone से जो इसकी फोटोज़ और वीडियो है ना, वो तो हम डायरेक्ट मतलब डाटा केबल लगा के विंडोज़ पीसी में ट्रांसफर कर सकते हैं। मैक में तो बहुत ईजी होता है, लेकिन iphone के अंदर आप कुछ भी अपनी मर्जी से पेस्ट नहीं कर सकते। उसके लिए या तो सॉफ्टवेयर चाहिए, आईट्यून वगैरह आते हैं, तो चाहे मुझे विंडोज़ से डायरेक्ट iphone में पेस्ट करना हो या फिर मुझे एंड्रॉयड फ़ोन में यहाँ पे कनेक्ट किया मैंने, यहाँ से मैंने अपने डाटा को यहाँ कॉपी किया और इंस्टेंट मैंने क्या किया, यहाँ से उठाया और यहाँ डायरेक्ट iphone में कनेक्ट किया, डाटा यहाँ पेस्ट किया। तो ये काफ़ी इजी कर देता है मेरे काम को। इसकी प्राइसिंग सिक्सटीन हंड्रेड के आसपास थी, इसकी प्राइसिंग थोड़ी सी ज़्यादा होती है, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, शायद तीन चार हज़ार का था। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। हमें तो बहुत ज़्यादा अलग अलग तरीके का storage डिवाइस चाहिए, जो लोग स्पेशली क्रिएटर है, जिनको बहुत ज़्यादा वीडियो शूट करना है। जैसे ये वीडियो सामने शूट हो रही है ना, आप जैसे मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए वीडियो कंप्लीट शूट हो गई, उसको तुरंत एडिट करना पड़ता है। और और मैं लैपटॉप यूज़ करता हूँ एडिटिंग के लिए, और इसके अंदर वन टी बी की storage है। ये मैं कहे तो टू फिफ्टी सिक्स जी बी के साथ आता है, तो मतलब एक्सटर्नल storage चाहिए। और एक्सटर्नल storage में दो तरह की storage आती है। तो मेरी एडिटिंग वैसे इसमें होती है मेन लैपटॉप में, इसकी मैंने वीडियो भी दिया था आपको। तो मैं नॉर्मली क्या करता हूँ ना, जैसे ये मैंने दिखाया था ना कि भाई ये आया था ये वाला, तो मैं बताता हूँ हमारे लिए fast SSD क्यों चाहिए, क्योंकि ना तो यहाँ ये वाली जो टाइमलाइन है ना, इसमें हम ईजिली एडिट कर सकते हैं, क्योंकि इसको एक fast मतलब storage चाहिए। तो इन दोनों में पता क्या फ़र्क लगा मुझे, इसकी speed ज़्यादा है वैसे ये वाले की। बॉक्स पे ना यहाँ पे 2000 एम बी पी एस यानी कि दो जी बी के आसपास मेंशन होता है, लेकिन ये सिस्टम सिस्टम पर डिपेंड करता है। ये मैंने बताया 700-800 एम बी पी एस जाता है, ये वाला प्रैक्टिकल लाइफ में वन जी बी पी एस तक चला जाता है। तो जिनका रेडी टू गो वाला काम है ना, वो ऑनलाइन नहीं, वो इन्हीं पे डिपेंड करते हैं। इसको आप ऑफलाइन storage बोल सकते हैं। एक और फ़र्क बताना था मुझे, ये एक्सट्रीम प्रो वाला ना जो ये स्मार्टफोन में मतलब शो नहीं करता, ये आप अपने सिस्टम पीसी मैकबुक में यूज़ कर सकते हैं। ये वाला क्या है कि आप स्मार्टफोन में भी मतलब एक्सेस कर सकते हैं एज एक्सटर्नल ड्राइव की तरह। तो ये फ़ोन में जिस तरह मैंने आपको कनेक्ट करके दिखाया, शो कर रहा है। और अब मैं आपको बात करने जा रहा हूँ ये इसके बारे में। वैसे डब्बा अभी आपको खाली मिलेगा, रीज़न ये है मेन Storage Device मैं यहाँ पे टेस्ट कर रहा था, सो इसीलिए खुला पड़ा है। वैसे मैंने अनबॉक्सिंग पार्ट पहले शूट कर लिया था। एक केबल है हमारे पास, ये ना ईथरनेट केबल है, ये एक पावर केबल है, और ये है मेन प्रोडक्ट। ये वाला कार्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये इसके साथ आता है। मैंने कोड थोड़ा सा छुपा रखा है क्योंकि इसके नीचे एक कोड है जो आपको, इनकी एक एप्लीकेशन आती है My Cloud Home. जब भी इसको आप ओपन करेंगे ना तो यहाँ साइन इन करना पड़ता है, उस टाइम ज़रूरत पड़ती है इसको एक्सेस करने के लिए। ये वैसे ना मेटल का बना हुआ है पूरा, ये ssd नहीं होती, ये एक HardDisk है, फोर टी बी की है ये। नीचे और ऊपर ना एयर वेंट बने हुए हैं ताकि हवा वगैरह पास हो, ठंडा भी रहे। और सिर्फ यहाँ पे एक लाइट है जिससे पता लगता है हाँ ये ऑन है। ये है इसके मेन कनेक्टिंग पोर्ट। ये मेन मैंने पावर केबल लगाया हुआ है, ये ईथरनेट केबल है, मतलब ये वाईफाई से इंटरनेट इसका कनेक्ट नहीं होता, हमेशा आपको ईथरनेट केबल ही लगानी पड़ेगी। और एक यहाँ पे यूएसबी ए पोर्ट है। अब मैं बताता हूँ ये काम कैसे करता है, क्या क्या तरीके है इसको एक्सेस करने के लिए। ये माई क्लाउड एक ऐप आती है, प्ले स्टोर पे इजीली मिल जाता है। अब इसमें क्या होता है, एक आईडी बनानी है, लॉगिन करना है। अब मेरा फ़ोन ना इससे कनेक्ट है वायरलेस, बट इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। मेरे फ़ोन में भी है और इसमें भी है। यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलते हैं, इंपोर्ट फोटो या वीडियो। यहाँ पे जो फोटो है ना मेरे डिवाइस के अंदर, अगर ऑटोमेटिक बैकअप ऑन रखोगे तो सारा ऐसे ही इसके अंदर फोटो चला जाएगा। आप मैनुअली भी कर सकते हो। और याद रखना ये फोटो और वीडियो को इंपोर्ट करता है, यहाँ से डॉक्यूमेंट इंपोर्ट करने का ऑप्शन नहीं है। और जो इंपोर्ट हो जाएगा यहाँ ये फोटोज़ की फॉर्म में आ गया। यहाँ मैं इसको फोल्डर भी बना सकता हूँ जैसे मैं चाहूँ। यहाँ पे वो फोटो शो हो रही हैं जो इसके अंदर रखी हुई हैं। अब मैं इसके कुछ फीचर शो कर देता हूँ। ये एंड्रॉइड के साथ साथ सेम आईडी पे मैंने यहाँ पे iphone में भी लॉगिन किया हुआ है, यानी कि आईओएस पे भी मिल जाती है इसकी एप्लीकेशन। अगर ध्यान से देखोगे यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट है, आप सोचोगे भाई डॉक्यूमेंट इंपोर्ट नहीं होता तो कैसे आया। अब जैसे मेरी यही ssd है, अगर मैं चाहूँ तो इसको यहाँ कनेक्ट करके उसके बाद ये टाइप ए पोर्ट है ना, टाइप ए में कनेक्ट कर सकता हूँ। यहाँ नोटिफिकेशन आता है इंस्टेंट कि हाँ यहाँ पे कुछ डिवाइस कनेक्ट किया गया है। अब मैं यहाँ जाके इसके बाद यहाँ कॉपी यूएसबी का ऑप्शन आता है। अब मुझे एक्सटर्नल से इसके अंदर कॉपी करना है, तो मैं यहाँ गया फ्रॉम में, उसके बाद सेलेक्ट फाइल कर सकते हैं, कॉपी ऑल का ऑप्शन भी है, ये मेरा डॉक्यूमेंट है, या फिर ये वाला डॉक्यूमेंट फोल्डर है, लेकिन एक एक डॉक्यूमेंट नहीं दिखाता। इसके अंदर जाके अगर आप चाहो अपनी मर्जी से एक एक सेलेक्ट कर सको, पूरा फोल्डर कॉपी करता है या बाहर पड़ा उसे कॉपी करता है। अब चाहे फोल्डर बना के पेस्ट करो या फिर डायरेक्ट मैं यहाँ पे पेस्ट here कर देता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, पेस्ट हो जाएगा। अब ये डिपेंड करता है आपके इंटरनेट speed पे। मेरे यहाँ जो इंटरनेट speed है ये यहाँ पर इतनी अच्छी नहीं है, इसीलिए मैं यहाँ से मतलब लोकेशन भी चेंज करने की सोच रहा हूँ, जो आपको कह रहा था, बताऊँगा कहाँ कैसे। तो फ़ोन के अंदर से डॉक्यूमेंट नहीं उठाता, लेकिन आप एक्सटर्नल से पेस्ट कर सकते हो, किसी यूज़र को भी ऐड कर सकता हो, वो चाहे तो अपना खुद का यहाँ फोल्डर बना सकता है, मैं उसके फोल्डर को एक्सेस नहीं कर सकता, वो मेरे फोल्डर को एक्सेस नहीं कर सकता। और यहाँ पे सारा storage वगैरह दिखता है। और ये जैसे मेरा अकाउंट और एक हर्षित को भी मैंने ऐड किया हुआ है, तो ये हर्षित का नाम आ रहा है। अगर मैं चाहूँ हर्षित को यहाँ से रिमूव कर सकता हूँ अपनी मर्जी से, क्योंकि मैंने ऐड किया तो मैं इनको रिमूव कर सकता हूँ, मेन तो मैं ही हुआ ना। इन शॉर्ट ये एक ऐसा डिवाइस है जो मतलब आप इसको कह सकते हो ऑफलाइन storage है, बट कनेक्ट ये ऑनलाइन होता है। बिना ऑनलाइन ना आप इसमें डाटा भेज सकते हो ना इससे डाटा ले सकते हो। और ये जो डाटा है वो सिर्फ इसी माई क्लाउड storage में स्टोर होता है, इनके सर्वर पे अपलोड नहीं होता। इंटरनेट सिर्फ एक मतलब रास्ता है डाटा को ट्रांसफर करने का। इसकी वजह से हमें एक ऑप्शन मिलता है कि मैं कहीं पर भी रहूं, दो तरीके, एक इनकी खुद की एप्लीकेशन है, जैसे अगर मैंने इसको इंस्टॉल कर रखा, ये शो कर रहा है पूरा storage डिवाइस, यहाँ पे मैं कुछ भी कॉपी कर सकता हूँ, पेस्ट कर सकता हूँ। तो एक तरीका ये हुआ। दूसरा, अगर ये मान लो एप्लीकेशन नहीं है, आप कहीं और हो और आपके पास इंटरनेट है, तो यहाँ पे जाना है आपको बस My Cloud Home पे, आपको अपनी सेम ईमेल आईडी और पासवर्ड एंटर करना है। यहाँ पे जैसे आपकी फ़ोन की एप्लीकेशन थी ना जहाँ पे आप एक्सेस करते थे, सेम यहाँ से आप सारी चीज़ों को एक्सेस कर सकते हो, अपने फोल्डर को, अपनी फ़ोटोज़ को। और एक चीज़ याद रखना कि आप जो भी इसके अंदर वीडियो वगैरह पेस्ट करते हो ना, वो ऑनलाइन ही प्ले होता है, तो ये किस speed पे प्ले होगा वो डिपेंड करता है आपके इंटरनेट speed पे। थोड़ा सा मतलब काइंड ऑफ जैसे ऑनलाइन आप डाटा स्टोर करते हो ना, उसी तरीके से आप स्टोर कर रहे हो, लेकिन यहाँ पर है क्या, ऑनलाइन आपको मंथली चार्ज देना पड़ेगा, इसमें आप एक बार चार्ज दोगे और आपकी अपनी आईडी पासवर्ड, आप इसको खुद ही इसके मालिक हो। और साथ में ना एक ऑप्शन और दिखाना था मुझे, ये कुछ अलग अलग सर्विसेज देख रहे हो जिसका डाटा आप सिंक कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग जाते हैं सोशल पे, यहाँ जाके आप अपना Facebook, Instagram, Google photos, Dropbox, Google Drive मैंने इनेबल किया हुआ है, और वन ड्राइव, इनको क्या कर सकते हो, बॉक्स, इनके डाटा को सिंक कर सकते हो आपस में। बाकी एक चीज़ आपको हमेशा याद रखना है, ये एक्सटर्नल ड्राइव से तो कनेक्ट होता है, लेकिन अगर आप चाहें ना इसको एज ए एक्सटर्नल storage नहीं यूज़ कर सकते कि अगर आप चाहो यहाँ कनेक्ट कर लो, उसके बाद आप पीसी में कनेक्ट कर लोगे तो ये कुछ भी शो नहीं करेगा। तो इंटरनेट हमेशा कनेक्ट रहना चाहिए। जैसे मैंने इसको डिस्कनेक्ट कर दिया तो डिवाइस आपका ऑफलाइन चला गया। तो इसकी एप्लीकेशन की speed भी डेफिनेटली डिपेंड करती है इंटरनेट speed पे, ये आपको हमेशा याद रखना है। तो ये मैंने शो किया आपको जो एक ऑनलाइन storage होता है उससे किस तरीके से ऑफलाइन storage की एक अपनी एक एक्स्ट्रा वैल्यू है, डिपेंड करता है वो क्या काम करता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।